नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल Ayurvedic upchar में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के माध्यम से चावल के उपयोग के बारे में जानते हैं स्वास्थ्य के लिए। वैसे तो खाने में आप सभी इस्तेमाल करते हैं, पर इसके कुछ बेहतरीन तरीके जानते हैं कैसे इस्तेमाल करेंगे तो आप अपने स्किन को बेहतर रख पाएंगे। इसी के साथ साथ बहुत से फायदे पाएंगे। जैसे कि सबसे पहले स्किन की बात किया हमने तो ले लेते हैं एंटी एजिंग के रूप में यूज होता है ये। जी हाँ, एंटी एजिंग का मतलब कि आपको जो बहुत से लोगों को देखा होगा आपने कि उम्र होती है बीस लेकिन वो लगेंगे तीस चालीस के, तो ये समस्या नहीं होगी अगर आप चावल का उपयोग करेंगे तो। चावल में थायमीन पाया जाता है जो कि एजिंग को रोक करके रिंकल्स को दूर करता है, यानी कि झुर्रियां जो आ जाती हैं स्किन पर उनको दूर करता है। ये बालों को स्किन के लिए, ये बालों और स्किन के लिए काफ़ी हेल्दी होता है। इसके लिए क्या करें, चावल बनाएं, उसका पानी जो होता है उसको आप फेस पर लगा सकते हैं, बालों में लगा सकते हैं। इससे बालों की ग्रोथ अच्छी होती है, बाल आपके असमय सफ़ेद नहीं होते हैं, झड़ते नहीं हैं। साथ ही साथ फेस पर लगाने से रिंकल्स की समस्या नहीं होती है। और इसी के साथ साथ उसके पानी को कभी फेंकिए मत, चावल के पानी को, उसका सेवन कीजिए, काफ़ी फायदेमंद होता है। चाहे तो उसमें नींबू और थोड़ी काली मिर्च डाल लें, इसके बाद इसका सेवन करें और गुणकारी हो जाता है ये। इसके अलावा हाइपरटेंशन को ये दूर करता है। जी हाँ, जिन लोगों को हाइपरटेंशन की शिकायत होती है उन्हें चावल जरूर खाना चाहिए। ये बॉडी के नमक को सोखता है और ज़्यादा नमक होने से ही हाई बीपी की समस्या होती है बॉडी में। सी फूड को रोक दीजिए और नमक कम खाना स्टार्ट कर दीजिए। इसी के साथ साथ चावल का सेवन कीजिए, आपके हाई बीपी की समस्या कंट्रोल हो जाएगी। इसके अलावा ये कैंसर सेल्स को रोकता है। जी हाँ, चावल में एंटी कैंसर Fiver होता है जो कैंसर सेल्स को बनने नहीं देता है। इसके साथ ही ये प्रोस्टेट कैंसर से भी आपको बचा करके रखता है। तो इसीलिए चावल का सेवन हमारी सेहत के लिए अच्छा होता है। लेकिन ध्यान रखें, कभी भी चावल को दोबारा गर्म करके न खाएं। चावल बनने के अगर एक घंटे के अंदर में खाते हैं, तीस मिनट के अंदर में खाएं तो सबसे अच्छी बात होगी। चावल बनने के बाद उसको ठंडा नहीं होने देना चाहिए। आप ताज़ा खाएं तो आपकी सेहत के लिए अच्छा होगा, ठंडा करके खाएंगे तो आपके लिए वही चीज़ उतना फायदेमंद नहीं रह जाता है, कुछ मामलों में नुकसानदायक भी हो जाता है। इसके अलावा आप इसका सेवन क्यों करें, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि हाइट बढ़े और बॉडी में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा सही मिले तो भी आपके लिए ये बहुत अच्छी औषधि के रूप में कार्य करता है। इसके साथ साथ आपके पेट को स्वस्थ रहता है, क्योंकि जिनको कब्जियत की शिकायत रहती है उनको राहत दिलाता है। क्यों? क्योंकि चावल में Fiver अच्छी मात्रा में पाया जाता है, इसीलिए ये कब्जियत की शिकायत को दूर करने के लिए अच्छी औषधि के रूप में कार्य करता है। खास करके इसका सेवन कैसे करें आप, चावल को क्या करें, बनाएं जब भी तो उसके पानी को फेंके नहीं, उसके पानी को आपको क्या करना है, फेस पर अप्लाई कर सकते हैं, बालों में लगा सकते हैं, बालों की जड़ों में लगाइए आप फिंगर्स से और थोड़ी देर बाद सूख जाएगा, फिर इसके बाद धो लीजिए, फेस आपका क्लीन हो जाएगा, रोम छिद्र आपके खुल जाएंगे। और चाहे तो चावल जब बन रहा हो तो जो वाष्प निकलता है, भाप निकलता है, उसको भी आप अगर फेस पर लेते हैं तो इससे भी आपके फेस पर बहुत ग्लो आता है, चमक आती है, चेहरे के लिए बहुत अच्छा होता है ये। इसका प्रयोग आप चाहें तो कर सकते हैं कुहनियों पर, कुहनियाँ किसी किसी की काली हो जाती हैं तो वहाँ पर आप इसके जो चावल का पानी होता है उसमें आपको थोड़ा सा सोडा मिलाना होता है, सर्फ मिलाना होता है और उससे आपको मालिश करनी होती है कुहनियों की। दो से पाँच दिन तक करेंगे आपकी कुहनियाँ साफ हो जाएंगे। अगर इसमें थोड़ा सा आप नींबू निचोड़ लें तो और बेहतर औषधि के रूप में ये कार्य करेगा। जब आप इससे रब कर लें अपने कुहनियों को या फिर घुटनों को, उसके बाद आपको एक काम करना होगा, कोई भी एक मॉइस्चराइजर अच्छा सा जरूर लगाइए। धोने के बाद आपके स्किन को देखेंगे कि ये स्मूथ बना देगा और आपके स्किन में स्मूथ होने के साथ साथ चमक भी आ जाएगी। तो इसीलिए ये बहुत अच्छी औषधि है, इसका प्रयोग करें और लाभ उठाएं। ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल है तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।